हेलो एवरीवन, मैं हूं सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे, जहां हम लोग सीख रहे हैं एच टी एम एल। और एच टी एम एल के आज के इस वीडियो ट्यूटोरियल में हम लोग बात करने वाले हैं लिंक के बारे में, ठीक है ना। तो देखिए, लिंक के लिए मैं आपको पहले यहाँ पे दिखा देता हूँ। मैं एक ने एक फ़ाइल लिया है, मतलब नोटपैड ओपन किया है और इस नोटपैड को अभी मैं सेव कर रहा हूँ as a H T M L file. तो इसको मैं कहाँ सेव कर रहा हूँ, पहले मैं आपको लोकेशन दिखा देता हूँ। देखिए, डेस्कटॉप और डेस्कटॉप के अंदर में एक लिंक नाम का फोल्डर मैंने बनाया है। डेस्कटॉप, डेस्कटॉप के अंदर में HTML tutorial और उसके अंदर में एक लिंक नाम का फोल्डर है। यहाँ पे मैं इसको सेव कर रहा हूँ और इस पेज का नाम मैं दे रहा हूँ index dot H T M L, ठीक है। और उसके बाद देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, मैं न्यू में जा रहा हूँ और एक पेज में बना रहा हूँ, ठीक है ना। और इसको मैं कहाँ पे सेव करूँगा, इसको मैं लिंक नाम का फोल्डर जो है मेरा, उसके अंदर मैं एक फोल्डर और बना रहा हूँ, यहाँ पे पेजेस नाम का फोल्डर है। और इस पेजेस नाम के फोल्डर के अंदर मैं एक पेज बना रहा हूँ, H T M L page profile, मतलब ये जो फाइल है इसको मैं यहाँ पे सेव कर रहा हूँ profile dot H T M L नाम से, ठीक है ना। तो यहाँ पे कुछ मिस्टेक हो गया है मेरे ख्याल से। देखिए, हाँ, H T M L, H T M L ऐसे लिखना था मुझको। अब ये ठीक हो गया है। मैं एक फाइल और बनाऊंगा जिसे मैं लिंक वाला फोल्डर में मैं सेव कर रहा हूँ, contact dot H T M L नाम से, ठीक है। अभी मैं हटा देता हूँ इसको और मैं आपको फोल्डर में ले जाता हूँ। देखिए, इंडेक्स फोल्डर, इंडेक्स फोल्डर में गौर करिएगा कि लिंक वाला, ए, सॉरी इंडेक्स फोल्डर नहीं, कौन सा folder, link folder. Link folder में देखिए दो फाइल जो है एक ही फोल्डर में के अंदर में है, एक आपका कॉन्टैक्ट और एक आपका इंडेक्स, ये दोनों एक ही फोल्डर में है। मगर यहाँ पे जो हमारे पास में प्रोफाइल वाला एच टी एम एल पेज है वो उसके लिए मैंने एक अलग से फोल्डर बनाया है और उसको मैंने उसमें सेव किया है, ठीक है ना। ये चीज़ ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं सबसे पहले इंडेक्स वाला पेज को ओपन करूँगा नोटपैड में।
और उसके बाद जो बेसिक कोडिंग लिखना होता है उसको हम लोग लिख लेते हैं यहाँ पे H T M L, then head, then title, और टाइटल में मैं यहाँ लिख देता हूँ होम पेज, खाली होम लिख देते हैं, और टाइटल को यहाँ पे मैं क्लोज़ कर देता हूँ। और उसके बाद यहाँ पे हम लोग हेड को क्लोज़ कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारा बॉडी शुरू होगा और then यहाँ पे मैं एच वन लिख रहा हूँ और उसके बाद में मैं यहाँ पे लिख देता हूँ welcome to my home page, और यहाँ पे मैं एच वन को भी क्लोज़ कर दे रहा हूँ। ठीक है, तो अब तक हम लोगों ने कोई नया चीज़ नहीं किया, जो ऑलरेडी हम लोग करते हुए आ रहे थे वही हम लोगों ने देखा। अब यहाँ पे मैं करूँगा लिंक क्रिएट। ठीक है, तो लिंक क्रिएट करने के लिए हम लोगों को एंकर टैग का यूज़ करना होता है। ठीक है, और एंकर टैग मतलब ए टैग होता है, और इस टैग में एक एट्रीब्यूट आता है H R E F, H reference. ठीक है, इक्वल टू, अब इस पेज का जिस पेज के साथ लिंक करना है हमें ना, उस पेज का एड्रेस यहाँ पे देना होगा। मतलब मैं चाहता हूँ कि ये जो मेरा इंडेक्स वाला पेज है इसमें मैं एक ऐसा बटन बनाऊँ, ऐसा मतलब एक टेक्स्ट लिखूं जिस पे मैं क्लिक करूँगा तो ये मुझे कॉन्टैक्ट पेज में ले जाएगा। कौन सा पेज में ले जाएगा? कॉन्टैक्ट पेज में ले जाएगा। तो मेरे को यहाँ पे उस पेज का नाम लिखना होता है। जैसे यहाँ पे देखिए मैंने क्या लिखा है, कॉन्टैक्ट, तो यहाँ पे मेरे को लिखना होगा C O N T A C T, contact, और इसका एक्सटेंशन भी लिखना होगा। इसका एक्सटेंशन क्या है भैया, डॉट एच टी एम एल। तो यहाँ पे हम लोग लिखेंगे डॉट एच टी एम एल और फिर इसको हम लोग बंद कर देंगे। फिर यहाँ पे इसको हम लोग बंद किए और यहाँ पे हमारा ए बंद होगा। अब देखिए इतना मैं आपको अगर दिखाऊं, सेव कर दूं, और फिर अगर इस पेज को, इंडेक्स वाला पेज को मैं अगर ओपन करके दिखाऊं आप लोगों को, तो देखिए यहाँ पे कहीं पे भी आपको लिंक नज़र नहीं आ रहा होगा। जबकि अगर मैं यहाँ पे आपको दिखाऊं क्यों नज़र नहीं आ रहा है, तो मैं एक बार आपको इंस्पेक्ट में ले जाता हूँ। देखिए यहाँ पे हम लोगों ने ए के अंदर में कुछ भी नहीं लिखा है, जिसके कारण यहाँ पे कुछ डिस्प्ले नहीं हो रहा है। ठीक है ना, तो जैसे ही हम लोग यहाँ पे जाएंगे, कहाँ गया हमारा नोटपैड, देखिए यहाँ पे, और यहाँ पे ए में अगर मैं लिख देता हूँ सी ओ एन कॉन्टैक्ट, आप कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे गो टू कॉन्टैक्ट, ठीक है। जैसे यहाँ पे मैं ऐसे भी लिख सकता था गो टू कॉन्टैक्ट, इससे कोई मैटर नहीं करता है, आप कुछ भी लिखिए, अगर आपका स्पेलिंग रॉन्ग भी होता है तो कोई दिक्कत नहीं है। मगर यहाँ पे एच रेफरेंस के बाद में जो हम लोगों ने लिखा है ना contact dot H T M L, ये आपका पेज के साथ में बिल्कुल मैच होना चाहिए। अगर यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक होता है तो फिर आपका लिंक प्रॉपर नहीं होगा, ठीक है। तो कोई बात नहीं, इसको एक बार मैं सेव कर देता हूँ और आपको फिर से मैं पेज में ले जाता हूँ। यहाँ पे इसको थोड़ा ऊपर कर लेते हैं, ये देखिए, और इसको मैं एक बार रिफ़्रेश करता हूँ। तो जैसे मैंने इसको रिफ़्रेश किया तो देखिए यहाँ पे आपको गो टू कॉन्टैक्ट दिख रहा होगा और यहाँ पे भी देखिए आ गया है। इसको मैं काट देता हूँ और काटने के बाद इसको मैं थोड़ा बड़ा कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे गो टू कॉन्टैक्ट दिख रहा होगा। अब इस गो टू कॉन्टैक्ट पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो ये मेरे को कहाँ लेके आ जा रहा है, आप गौर करिएगा यहाँ पे इसका जो यूआरएल है ना, यहाँ पे देखिए contact dot H T M L में, और इससे पहले हम लोग कहाँ थे, देखिए index dot H T M L में थे। जैसे मैं इसमें क्लिक कर रहा हूँ तो ये मेरे को कहाँ लेके आ जा रहा है, contact dot H T M L में लेके आ जा रहा है, ठीक है। अब उसी प्रकार से मैं क्या कर रहा हूँ, देखिए मैं ये सारा कोड को यहाँ से कॉपी कर रहा हूँ और यहाँ पे जो हम लोगों ने कॉन्टैक्ट वाला पेज बनाया था, मैं यहाँ राइट क्लिक कर रहा हूँ और उसके बाद ओपन विथ में जा रहा हूँ और नोटपैड में मैं इसको खोल रहा हूँ और यहाँ पे इसको मैं पेस्ट कर देता हूँ। पेस्ट करने के बाद में देखिए यहाँ पे मैं चेंजेस क्या कर रहा हूँ कि यहाँ पे मैं कॉन्टैक्ट पेज लिख दूंगा। Just welcome to home page के जगह मैं यहाँ पे कॉन्टैक्ट पेज लिख दिया मैंने। और अभी मेरे को क्या है कि मेरे को होम पेज का लिंक करना है, कॉन्टैक्ट से होम पेज का लिंक करना है। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, गो टू होम लिख दे रहा हूँ और यहाँ मेरे को पेज का नाम चेंज करना होगा। अब मेरा जो होम पेज है उसका नाम क्या है, index dot H T M L. तो मैंने बस यहाँ पे index dot H T M L लिख दिया और इसको मैं सेव कर देता हूँ। और एक बार मैं आपको फिर से यहाँ ले जाता हूँ और एक बार मैं इसको रिफ़्रेश करता हूँ। ओके, तो अभी हम लोग कौन सा पेज में है, हम लोग है index dot H T M L वाला पेज, that means ये हमारा होम पेज है। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो देखिए अभी हम लोग कहाँ आ गए, गो टू होम पेज मतलब कॉन्टैक्ट पेज में आ गए। और वापस से अगर हम लोगों को कहाँ जाना है, होम पेज में जाना है, तो इस पर अगर हम लोग क्लिक करेंगे तो हम लोग वापस कहाँ आ गए, होम पेज में आ गए। ठीक है, तो इस प्रकार से हम लोग लिंक करते हैं एक पेज से दूसरा पेज या फिर कहीं पे भी लिंक करना हो तो। ठीक है, अब एक फ़ोल्डर हम लोग बनाए थे, अब उस फोल्डर के अंदर में भी एक पेज है हमारा। तो एक काम करते हैं हम लोग पहले तो चलते हैं मेरा इसमें और उस फोल्डर के अंदर जाते हैं और यहाँ पे प्रोफाइल वाला जो पेज है मेरा, ठीक है, यहाँ पे मैं इसको ओपन कर लेता हूँ नोटपैड में। नोटपैड में ओपन करने के बाद में मैं यहाँ पे सब पेस्ट कर देता हूँ, कोड जो दिखा था। बस यहाँ पे मैं क्या चेंज कर दूँगा, यहाँ पे welcome to home page की जगह मैं लिख देता हूँ P R O P R O F I L E profile page. ठीक है, और ये नीचे वाला लिंक हम लोग चेंज करेंगे। फ़िलहाल मैं आपको दिखा रहा हूँ कि अभी इस पेज का अगर मेरे को लिंक करना है किस पेज से, जैसे मान लीजिए कि होम पेज से मेरे को लिंक करना है, ठीक है ना, तो होम पेज से लिंक करना है तो मेरे को फिर से एंकर टैग लिखना होगा। मैं इसी को अगर यहाँ पे कॉपी करूँ और यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूँ तो गौर करिएगा कि अभी मेरे को कौन सा पेज में जाना है। इसको मैं मिनिमाइज़ कर देता हूँ। अभी मेरे को प्रोफाइल में जाना है, तो प्रोफाइल कहाँ पे है, लिंक वाला फोल्डर में मेरा पेज है इंडेक्स, और प्रोफाइल कहाँ है, पेज के अंदर में है, पेज नाम का फोल्डर है उसके अंदर में है। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे जो लिंक होगा हमारा, सबसे पहले तो हम लोग उस फोल्डर का नाम लिखेंगे। फोल्डर का नाम क्या है, पेजेस। तो यहाँ पे हम लोग पेजेस लिखेंगे, फिर स्लैश देंगे और उसके बाद में पेज का नाम लिखेंगे। तो पेज का नाम क्या था, P R O F I L E profile. ठीक है, और यहाँ पे चेंज कर देता हूँ मैं, गो टू प्रोफाइल कर देता हूँ, गो टू प्रोफाइल। और उसके बाद एक बार मैं इसको सेव कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने गया हूँ, सेव किया हूँ, और then वापस से मैं यहाँ आता हूँ और एक बार इसको मैं रिफ़्रेश करता हूँ। रिफ़्रेश करने से अभी दो लिंक है, देखिए, एक कॉन्टैक्ट पेज के लिए और एक प्रोफाइल पेज के लिए। जैसे यहाँ पे हम लोग क्लिक करते हैं तो आप देखिए हम लोग फोल्डर का अंदर में जो हमारा profile dot H T M L है वहाँ आ रहे हैं। अब यहाँ से मेरे को वापस कहाँ जाना है, होम पेज में जाना है। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, देखिए हम लोग प्रोफाइल में आ गए और यहाँ से मेरे को होम पेज का लिंक क्रिएट करना है। ठीक है ना, मैं आपको फिर से एक बार दिखा देता हूँ फोल्डर स्ट्रक्चर। फोल्डर स्ट्रक्चर देख के आपको ये समझना है कि अभी हम लोगों को इस फोल्डर से बाहर आना है। क्यों? क्योंकि हम लोगों का जो पेज है ना इंडेक्स वाला, वो कहाँ है, फोल्डर के बाहर में है, मतलब इसका पेरेंट फोल्डर में है, ये आपका चाइल्ड फोल्डर में के अंदर का वाला फाइल है। तो अब यहाँ पे हम लोग को क्या करना होगा, इस तरह से अगर हम लोगों को बाहर जाना है तो प्रोफाइल पेज में मैं पहले चल जाता हूँ, बाहर जाना है तो मेरे को क्या करना होगा, मैं पूरा हटा देता हूँ। सबसे पहले मेरे को यहाँ पे डॉट डॉट देना होगा, फिर स्लैश, ठीक है, और उसके बाद में index dot H T M L लिखना होगा, index dot H T M L. और अभी अगर मैं यहाँ पे सेव करूँ और फिर से मैं अगर आप लोगों को यहाँ ले जाऊँ, एक बार मैं इसको रिफ़्रेश करूँ तो गो टू होम, और जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ तो देखिए अब हम लोग होम पेज में आ गए हैं। ठीक है ना, यहाँ से कॉन्टैक्ट पेज में भी जा सकते हैं हम लोग, यहाँ से वापस होम पेज में आ सकते हैं, फिर यहाँ से हम लोग प्रोफाइल पेज में जा सकते हैं और फिर प्रोफाइल पेज से हम लोग वापस होम पेज में आ सकते हैं।
ठीक है ना। तो I hope कि आप सबको एच टी एम एल में लिंक कैसे करते हैं ये समझ में आया होगा। अगर समझ में आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।